Hello friends, welcome to online study bites. मैं हूं प्रतीक्षा और हम पढ़ रहे हैं S C R T E V S की कक्षा छः सात आठ की पुस्तक। कक्षा छः सात आठ की सिर्फ एक ही पुस्तक है ई वी एस की, अलग-अलग बुक्स नहीं है, तो आपको सिर्फ एक ही बुक पढ़नी है सिक्स सेवन एट की, जो आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। ई वी एस की तैयारी कर रहे हैं तो हम एट्थ चैप्टर पर पहुंच चुके हैं। इम्पॉर्टेंट चैप्टर है पारिस्थितिकी तंत्र, जिसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। पारिस्थितिकी तंत्र क्या होता है? प्रकृति में विभिन्न प्रकार के जीव जो हैं पाए जाते हैं और वो एक दूसरे पर निर्भर होते हैं और एक दूसरे पर कैसे प्रभावित होते हैं, ये चीज़ें हम पारिस्थितिकी के अंतर्गत पढ़ते हैं। पारिस्थितिकी यानी कि इकोलॉजी। इकोलॉजी शब्द का अर्थ परिवेश का अध्ययन करना है। इस प्रकार कौन सा जीव किस प्रकार के घर में रहता है, भोजन कैसे प्राप्त करता है, जीवन रहने के लिए किस प्रकार निर्भर होता है, किस प्रकार का क्रियाकलाप करता है और इन परिस्थितियों का अध्ययन ही क्या कहलाया जाता है, पारिस्थितिकी कहा जाता है। तो जहाँ पर भी ये लॉजी वर्ड लिखा है, इकोलॉजी हम लिखते हैं, इको प्लस लॉजी दो शब्दों से मिलकर बना है। इको का मतलब होता है होम यानी कि घर और लॉजी का मतलब होता है स्टडी यानी कि अध्ययन। किसी भी चीज़ का हम अध्ययन कर रहे हैं वहाँ आप देखोगे लॉजी लिखा होगा, जैसे बायोलॉजी जीव का अध्ययन, जीव विज्ञान का अध्ययन, साइकोलॉजी, ठीक है, जहाँ भी लॉजी लिखा है, लॉजी का अर्थ होता है अध्ययन करना। तो यहाँ इको मतलब होम, यानी कि आप अपने घर की, यानी कि घर के आसपास की चीज़ों के, अपने इन्वायरमेंट की, अपने पर्यावरण की चीज़ों का अध्ययन करना इकोलॉजी पारिस्थितिकी कहलाया जाता है कि कौन किस तरह से रहता है, कैसे एक दूसरे पर निर्भर करता है, कैसे अपना साथ बनाता है, ये सारी चीज़ हम इसमें पढ़ते हैं। इसमें सजीव और निर्जीव घटक मिलकर एक तंत्र बनाते हैं। तो पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटक होते हैं, पहला होता है सजीव और दूसरा होता है निर्जीव। हमारे आसपास या तो चीज़ें सजीव हैं जिनमें जान है, जो चल फिर सकती हैं, ये चीज़ें क्या कहलाई जाती हैं, सजीव यानी कि लिविंग थिंग्स, बायोटिक कहलाई जाती हैं। और निर्जीव चीज़ें वो होती हैं जिनमें जान नहीं है, जो चल फिर नहीं सकती, सांस नहीं ले सकती, तो ये चीज़ें अबायोटिक यानी कि नॉन लिविंग थिंग्स कहलाई जाती हैं और ये ही पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटक कहलाए जाते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र मतलब इकोसिस्टम, जिसे हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, इकोसिस्टम कहते हैं। लर्नर्स, अब आप मुझे अनअकैडमी पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। अनअकैडमी पर मेरी Free Live Class चल रही हैं डेली एक बजे और शाम को छः बजे, तो आप इन लाइव क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। कुछ भी पे नहीं करना है, बस आपको जो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, लिंक पर क्लिक करना है और फ्री लाइव क्लास को अनलॉक करना है। अनलॉक करने के लिए आपको मेरा referral code Pratiksha TET use करना है, जिससे कि वो जो लाइव क्लास है वो बिल्कुल फ्री हो जाए। और आपको यहाँ पर एक नोटिफाई मी करके ऑप्शन दिया होगा, वहाँ पर आपको नोटिफाई मी करके एनरोल कर लेना है। तो जैसे ही क्लास स्टार्ट होगी उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएगा। तो ज़रूर इन क्लासेस को ज्वाइन कीजिए। हिस्ट्री और ज्योग्राफी की क्लासेस हैं। हिस्ट्री की दोपहर एक बजे, जिसमें आपको SCERT पर बेस्ड क्वेश्चन आंसर करवाए जाएंगे, जो आपके UPTET, SuperTET, Junior Aided exam के लिए बहुत ही आपको हेल्प करने वाले हैं। तो ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलें। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, एक बार ज़रूर चेक करें। इसके साथ ही the ultimate preparation REET level one और टू के लिए भी अनअकैडमी एक कोर्स लेकर आया है, जो कि 19 मार्च से स्टार्ट हो रहा है, जिसमें आपके हर एक सब्जेक्ट को कवर किया जाएगा। सारे सब्जेक्ट्स यानी कि social studies, science, Hindi, maths, English, Sanskrit, EVS, CDP सभी को पढ़ाया जाएगा। इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टारगेट UPTET 2021 का कंप्लीट बैच कोर्स भी स्टार्ट हो रहा है, जो कि 22 मार्च से स्टार्ट हो रहा है और इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अनअकैडमी के काफ़ी सारे ऐसे कोर्सेज आ चुके हैं सी टेट के लिए और यूपी टेट के लिए, जिसमें 500 से भी ज़्यादा बच्चों ने सिलेक्शन लिया है। तो आप अनअकैडमी के कोर्स पर भरोसा कर सकते हैं और कंप्लीट बैच कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप अनअकैडमी पर जाकर इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ज़रूर मिलेगा। जितने भी बैचेस मैंने बताए हैं आप सभी बैचेस को पढ़ सकते हैं, बस आपको एक बार सब्सक्राइब करना है और वन सब्सक्रिप्शन में आप हर बैच का फ़ायदा उठा सकते हैं। आप सब्सक्राइब करने के लिए या फिर फ्री लाइव क्लास ज्वाइन करने के लिए आप मेरा referral code Pratiksha TET use कर सकते हैं। अगर आप कोई सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो उसमें आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट भी इस Referral Code के माध्यम से मिल जाएगा। यहाँ टेट प्लस सब्सक्रिप्शन के चार्जेस हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग सब्सक्राइब कर सकते हैं और टेन परसेंट का डिस्काउंट पाने के लिए मेरा Referral Code डालना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आज ही ज्वाइन करें India's best educators for all subjects, all batches, only one subscription. हमारे देश का भौतिक स्वरूप हर जगह एक सा नहीं है। कहीं विशाल पर्वत हैं तो कहीं दूर तक फैला रेगिस्तान है, कहीं घने जंगल मिलेंगे तो कहीं समुद्र मिलेंगे, कहीं पर हरियाली मिलेगी तो कहीं पर सूखा मिलेगा। इसी तरह का हमारा भौतिक स्वरूप है हमारे देश का। भौतिक स्वरूप की भिन्नता के कारण यहाँ की जलवायु भी कैसी होगी, अलग होगी, भिन्न भिन्न होंगी। कहीं पर ठंडी हवाएं चलती होंगी तो कहीं पर गर्म हवाएं, कहीं पर बारिश ज़्यादा होती होगी तो कहीं पर बारिश बिल्कुल भी नहीं होती होगी। तो जलवायु की इस विविधता के कारण वनस्पतियों और जीव जंतुओं में भी कुछ न कुछ भिन्नता होती है। प्रकृति में सबका अस्तित्व बना रहे इसके लिए पौधे, जलवायु और पर्यावरण मिलकर कई प्रकार के पारिस्थितिकी तंत्रों का निर्माण करते हैं।
जैसे जल में रहने वाले प्राणियों का तंत्र, अर्थात वो क्या कहलाया जाता है? जलीय पारिस्थितिकी तंत्र है। इस प्रकार स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र भी विभिन्न प्रकार के होते हैं, जैसे मैदान में रहने वाले जीव, पठारी स्थल पर रहने वाले पर्वतीय पारिस्थितिकी तंत्र या पारिस्थितिकी तंत्र जलीय अथवा स्थलीय, उनकी संरचना दो घटनों से मिलकर बनती है। तो दो घटक कौन से होंगे, हमेशा ध्यान रखिए, एक तो सजीव होगा और दूसरा निर्जीव होगा। तो हम बात करेंगे सजीव घटक यानी कि लिविंग कंपोनेंट्स की। सजीव घटक के अंतर्गत क्या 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 चीज़ें आती हैं जो चल फिर सकती हैं, जीवित चीज़ें आएंगी, जिसमें पेड़ पौधे आते हैं क्योंकि पेड़ पौधे सांस लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन को छोड़ते हैं। पशु पशु पक्षी आएंगे, मनुष्य तथा सूक्ष्म जीव, ये हमारे क्या हैं, सजीव घटक हैं। ये घटक एक दूसरे के लिए पोषण का कार्य करते हैं। पोषण के आधार पर सजीव घटकों को तीन श्रेणियों में हमने बांटा है। कौन कौन सी तीन श्रेणियां हैं? पहला है उत्पादक, जिसे हम प्रोड्यूसर कहते हैं। उत्पादक जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, इनको हम स्वपोषी भी कहते हैं। इन्हें उत्पादक कहा जाता है। जैसे हरे पेड़ पौधे, हरे पेड़ पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं क्योंकि इनके जो भोजन बनाने की प्रक्रिया है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। हरे पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और जल लेकर क्लोरोफिल की सहायता से अपना भोजन यानी कि ग्लूकोज के रूप में अपना भोजन का निर्माण करते हैं। दूसरे जो होते हैं उपभोक्ता यानी कि कंज्यूमर, जो जीव भोजन के लिए प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से उत्पादक यानी कि हरे पौधे पर निर्भर रहते हैं। प्रत्यक्ष रूप का मतलब यानी कि जो डायरेक्टली पौधे पत्तियां खाते हैं, जैसे बकरी, ठीक है, जैसे गाय या फिर और जीव जो जंगल में रहते हैं। अगर हम हिरन की बात करें तो हिरन क्या करते हैं, प्रत्यक्ष रूप से पेड़ पौधों यानी कि उत्पादकों पर निर्भर होते हैं क्योंकि वो तो पत्तियां खाते हैं। अब अप्रत्यक्ष रूप की अगर हम बात करें, अप्रत्यक्ष रूप से कैसे उत्पादक हरे पौधे पर निर्भर करता है। जो हिरन है, हिरन क्या खा रहा है, उत्पादकों को खा रहा है, पत्तियों को खा रहा है, लेकिन हिरन को कौन खा रहा है, मान लीजिए शेर खा रहा है, शेर खा रहा है हिरन को, तो शेर भी अप्रत्यक्ष रूप से किस पर निर्भर करेगा, हरे पौधों पर निर्भर करेगा। कैसे करेगा, क्योंकि शेर तो हिरन को खा रहा है और हिरन तभी जिंदा रहेंगे जब वो उत्पादकों को खाएंगे। अगर पेड़ पौधे ही नहीं होंगे तो हिर, ना हिरन बचेगा और ना शेर बचेगा। तो ये क्या है, प्रत्यक्ष रूप से कहीं ना कहीं उत्पादक पर निर्भर कर रहे हैं, चाहे वो प्रत्यक्ष रूप हो या फिर अप्रत्यक्ष रूप हो। प्रत्यक्ष रूप में वो डायरेक्ट पत्तियों को खाते हैं और अप्रत्यक्ष रूप में पत्तियों को खाने वाले जीवों को वो खाते हैं, ठीक है। तो वो क्या कहलाते हैं, उपभोक्ता कहलाते हैं, जिन्हें हम इंग्लिश में कंज्यूमर कहते हैं। भोजन के लिए दूसरों पर सॉरी, भोजन के लिए दूसरों पर निर्भर रहने के कारण इन्हें क्या कहा जाता है? पर पर मतलब दूसरा, और पोषी निर्भर रहना, तो परपोषी भी कहते हैं उपभोक्ता को। हम तीन भागों में बांटते हैं। पहला उपभोक्ता प्रथम चरण उपभोक्ता, दूसरा द्वितीय चरण उपभोक्ता और तीसरा तृतीय चरण उपभोक्ता। तीन चरणों में हमने यहाँ पर उपभोक्ता को बांटा है। बहुत अच्छा चैप्टर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, क्वेश्चन यहाँ से ज़रूर आता है और इंटरेस्टिंग चैप्टर है। इंटरेस्ट के साथ पढ़ेंगे तो आपको सब कुछ समझ में आएगा। प्रथम चरण उपभोक्ता क्या होता है? फर्स्ट कंज्यूमर या फिर प्राइमरी कंज्यूमर इनको कहते हैं। जो शाकाहारी जंतु भोजन के लिए सीधे उत्पादक, जैसा कि मैंने कहा, हरे पेड़ पौधों पर निर्भर रहते हैं, प्रत्यक्ष रूप से निर्भर रहते हैं, प्रथम चरण के उपभोक्ता कहलाते हैं। जैसे मनुष्य, गाय, बकरी, हिरन, खरगोश, ये सभी चीज़ें क्या खाते हैं? ये शाकाहारी भोजन खाते हैं, पत्तियों को खाते हैं, अनाज को खाते हैं, ठीक है, या सब्जियों को खाते हैं, फलों को खाते हैं, फूल को खाते हैं। तो ये पूरी तरह से प्रत्यक्ष रूप से प्रथम चरण के उपभोक्ता हैं जो कि पेड़ पौधों पर निर्भर करते हैं। दूसरे चरण के उपभोक्ता कौन से होंगे? दूसरे जो जानवर शाकाहारी जंतुओं को भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं, यानी कि ये अप्रत्यक्ष रूप से उत्पादकों पर निर्भर होते हैं, लेकिन खाते किसको हैं? प्रथम चरण के उपभोक्ताओं को। जो जानवर शाकाहारी जंतुओं के भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं, इन्हें हम द्वितीय चरण के उपभोक्ता कहते हैं। जैसे शेर, शेर किसको खाता है? बकरी को, हिरन को, खरगोश को, गाय को, मनुष्य को, किसी को भी खा सकता है। चीता, भेड़िया, ये सभी क्या हैं? द्वितीय चरण उपभोक्ता हैं। ये बकरी, हिरण, खरगोश का शिकार करते हैं। क्लियर? अब बात करते हैं तीसरे प्रकार के कंज्यूमर की। इसी प्रकार द्वितीय चरण के उपभोक्ता अर्थात शेर, चीता आदि को मृत अवस्था में भोजन के रूप में जो ग्रहण करने वाले जीव होते हैं वो तृतीय चरण के उपभोक्ता यानी कि अपमार्जक कहलाए जाते हैं। जैसे गिद्ध, जब शेर मर गया या कोई और जानवर मर गया तो उसके खालों को खाना, उनकी चीज़ों को खाना, देखे होगा किसी भी मरे हुए जीव पर बहुत सारे गिद्ध या बाज या चील या कौए मंडरा रहे होते हैं, वो नोच नोच के उनको खा रहे होते हैं। तो ये तृतीय चरण के उपभोक्ता हैं जिन्हें हम अपमार्जक भी कहते हैं। और गिद्ध, बाज, चील, कौआ मृत जानवरों का मांस खाते हैं, इसलिए ये तृतीय चरण के उपभोक्ता हैं। तीसरा जो हमारा प्रकार है, किसका तीसरा प्रकार? तीसरा जो हमारा प्रकार है सजीव घटकों का, ठीक है, पहला उत्पादक था, दूसरा उपभोक्ता था। उपभोक्ता में हमने तीन चरणों की बात करी। अब तीसरा जो है वो है अपघटक।
क्या सभी जीव प्राणियों की मृत्यु होने पर प्रकृति में इनके ढेर बन जाते हैं? ऐसा इसलिए होता है कि प्रकृति में कुछ जीव ऐसे होते हैं, इन्हें हम सूक्ष्म जीव भी कहते हैं, जो मृत जीवधारियों एवं सड़ी गली वस्तुओं को खाकर इनसे पोषण प्राप्त करते हैं, जैसे बैक्टीरिया, कवक आदि। मृत शरीर से पोषण लेने के कारण इन्हें मृतपोषी भी कहा जाता है। तो इनको मृतपोषी भी कहा जाता है। ये अपघटन का कार्य करते हैं, इन्हें अपघटक कहते हैं। अब हम बात करेंगे दूसरी निर्जीव घटक यानी कि नॉन लिविंग कंपोनेंट्स की। पर्यावरण के निर्जीव घटक के अंतर्गत स्थल मंडल, जलमंडल और वायुमंडल आते हैं। ये सभी हमें प्रकृति से प्राप्त होते हैं। निर्जीव घटक के कारण ही सजीवों का विकास बेहतर ढंग से संभव है। किसी भी निर्जीव घटक के अधिक या कम होने से पारिस्थितिकी तंत्र असंतुलित हो जाता है। पर्यावरण के जैविक और अजैविक घटक एक दूसरे से परस्पर संबंधित हैं। दोनों ही एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। मनुष्य अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए इन संसाधनों का अधिकाधिक प्रयोग कर रहा है। और एक समय था जब हमारे दादा दादी पेड़ों की पूजा करते थे, राजा महाराजा सड़कों के किनारे छायादार वृक्ष लगवाते थे। उस समय लोग वनों की रक्षा करते थे। आज पेड़ों को हम अपनी आवश्यकता के लिए अत्यधिक संख्या में काट रहे हैं, जिससे हमारा पर्यावरण क्या हो रहा है, असंतुलित हो रहा है। पर्यावरण का यह असंतुलन मानव सहित सभी जीवों के जीवन के लिए खतरा पैदा कर रहा है और ये अत्यंत दुखद और चिंताजनक बात है। समस्त जीव और सजीव और निर्जीव घटक मिलकर एक संतुलित पारिस्थितिकी तंत्र बनाते हैं और उसी पारिस्थितिकी तंत्र के कारण ही हम सभी सजीव और निर्जीव अपनी अपनी आवश्यकता पूरी करते हैं। तो यहाँ पर एक फूड चेन दी गई है, आहार श्रृंखला दी गई है, जिसके बारे में अब हम बात करेंगे क्या होती है फूड चेन और फूड वेब, आहार श्रृंखला और आहार जाल। जैसा कि इसके नाम से पता चल रहा है, एक श्रृंखला, एक चेन जो है वो बनती है और किसकी चेन है, आहार यानी कि फूड की। किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में जीव जंतुओं के भोजन से संबंधित कड़ी या श्रृंखला को आहार श्रृंखला कहते हैं। आहार श्रृंखला के एक सिरे पर उत्पादक और दूसरे सिरे पर सर्वोच्च उपभोक्ता होता है। चित्र में तीन प्रकार की आहार श्रृंखला दी है, इन्हें ध्यान से देखकर आप देख सकते हैं। तो हमेशा मान लीजिए उप, उत्पादक से स्टार्ट होता है, ये पहली आहार श्रृंखला जिसमें पेड़ पौधों को एक हिरन खाता है और हिरन को कौन खा रहा है, शेर खा रहा है। यहाँ पेड़ पौधों को कोई टिड्डा खा रहा है, टिड्डे को कोई आ, ये मेढक खा रहा है, मेढक को सांप खा रहा है और सांप को बाज खा रहा है। फिर पेड़ पौधों को कोई जो छोटे छोटे पेड़ पौधे होते हैं ना, कोई कॉकरोच खा रहा है, कॉकरोच को सॉरी बिच्छू खा रहा है, बिच्छू को कोई मछली खा रही है और मछली को कोई बगुला खा रहा है। तो इस तरह के तीन तरह की यहाँ पर फूड चेन बनाई है। और फूड चेन के बाद अब आपको फूड जाल बताएंगे। फूड जाल में फूड चेन तो ये सीधे सीधे बनती हैं कि किस एक को इसने खाया, दूसरे को उसने खा लिया, लेकिन फूड जाल में कोई भी किसी को खाता है तो कोई भी किसी का भोजन हो सकता है। प्रत्येक पारिस्थितिकी तंत्र में अनेक आहार श्रृंखलाएं होती हैं और ये कई स्थानों पर एक दूसरे से जुड़ी होती हैं। तो जहाँ पर ये जुड़ जाती हैं वही फूड जाल बन जाती हैं। आहार श्रृंखलाओं के कई स्थानों पर जुड़े होने के कारण पोषण संबंध एक रेखा में ना होकर जाल की तरह उलझ जाते हैं। इसे आहार जाल कहते हैं। दिए गए चित्र में आप देखोगे पेड़ पौधे, हिरण, शेर, शियार, अपघटक और पुनः पेड़ पौधे एक खाद्य श्रृंखला के रूप हैं। इस प्रकार कई खाद्य श्रृंखला मिलकर खाद्य जाल बना रही हैं। तो यहाँ पर हम खाद्य जाल समझेंगे कैसे। तो देखिए यहाँ पेड़ पौधे हैं, पेड़ पौधे को कौन खा रहा है? एक हिरन खा रहा है। अब हिरन को शेर भी खा सकता है, हिरन को एक इंसान भी खा सकता है। क्लियर? अब पेड़ पौधों को कोई और कीड़ा खा रहा है जैसे, तो उस कीड़े को आ, सॉरी पेड़ पौधों को एक टिड्डा खा रहा है तो टिड्डे को एक सांप भी खा सकता है, सांप को बाज खा सकता है या कोई और जानवर सांप को खा सकता है। तो इस तरह से ये जो जाल है, कई सारे जो जाल हैं वो उलझ जाते हैं, मिल जाते हैं, तो वही चीज़ें खाद्य जाल कहलाई जाती हैं। खाद्य श्रृंखला को मिलाकर एक खाद्य जाल बनाया जाता है। यहाँ पर हम जब अगर खाद्य श्रृंखला की बात करेंगे तो वहाँ पर सब में क्या होती है, ऊर्जा होती है, सब चीज़ों में ऊर्जा होती है, एनर्जी होती है। और एक जब खाद्य श्रृंखला चल रही होती है तो ऊर्जा का प्रवाह भी उसके साथ साथ चल रहा होता है। ऊर्जा का प्रवाह जब जो हमारा ऊर्जा का स्रोत है वो कौन सा है, सूर्य है। सूर्य से उत्पादक ऊर्जा प्राप्त करते हैं, ठीक है। जो ऊर्जा इस इस खरगोश को मिलेगी वो उस उत्पादक का टेन परसेंट होगी। इस खरगोश को किसने खाया, शेर ने खाया, तो जो खरगोश में ऊर्जा थी उसका टेन परसेंट किसे मिलेगा, उसका टेन परसेंट शेर को मिलेगा। शेर की जो ऊर्जा है वो उसका टेन परसेंट अपघटकों पे मिलेगा और अपघटकों से जो ऊर्जा जा रही है मिट्टी और जल में वो उत्पादकों को मिलेगी। तो ये जो ऊर्जा है, ऊर्जा का जो प्रवाह है वो भी खाद्य श्रृंखला की तरह चलता रहता है, लेकिन कितना चलता है तो टेन परसेंट। तो इसको दस प्रतिशत नियम भी कहते हैं और ये दस प्रतिशत का नियम के ऊर्जा जो है, प्रवाह जो है वो निरंतर चलता रहता है, निरंतर ऊर्जा का प्रवाह होता रहता है, जो कि स्टार्टिंग सूर्य से होता है और ये एक दूसरे से जो प्रवाह हो रही है वो कितनी हो रही है, सिर्फ दस प्रतिशत की होती है। और इसका जो नियम था वो लिंडमैन नाम के वैज्ञानिक ने दिया था। तो किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र के लिए निरंतर ऊर्जा की आवश्यकता होती है और प्रकृति में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? सूर्य है। सूर्य से प्राप्त प्रकाश ऊर्जा को पौधे ग्रहण करके खाद्य पदार्थ का निर्माण करते हैं। इन्हीं खाद्य पदार्थ को जीव भोजन के रूप में लेते हैं, जिससे उनको ऊर्जा प्राप्त होती है। पेड़ पौधों से लेकर जीव जंतुओं तक ऊर्जा का प्रवाह होता है और इस प्रकार क्रमशः सभी जीव जंतु एक दूसरे को ऊर्जा प्रदान करते हैं। तो यहाँ दिए गए चित्र में ऊर्जा का प्रवाह सूर्य से पेड़ पौधे, पेड़ पौधे से शाकाहारी जीव में और शाकाहारी से मांसाहारी जीव में, मांसाहारी से अपघटक और पुनः पेड़ पौधे में हो रहा है। और सौर ऊर्जा जो है वो बहुत कम मात्रा में ही पृथ्वी के पारिस्थितिकी तंत्र को प्राप्त हो रही है। इसका मुख्य कारण यह है कि सूर्य से प्राप्त होने वाली ऊर्जा का अधिकांश मात्रा पृथ्वी पर पहुंचने से पूर्व ही विकिरण आदि के रूप में नष्ट हो जाती है और यह पृथ्वी पर हो रहे प्रदूषण का दुष्परिणाम है। प्रकाश ऊर्जा का मात्र एक से पाँच प्रतिशत भाग ही हरे पौधे द्वारा संचित रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होता है और यह वृक्षों की लगातार घटती संख्या का परिणाम है। उत्पादक तथा उपभोक्ता स्तर पर ऊर्जा की मात्रा निरंतर कम हो रही है। यह वृक्षों तथा कुछ जीव जंतुओं की कम होती संख्या के कारण है। तो ऊर्जा हमें कहाँ से मिलती है? हमें भोजन से मिलती है। जब तक आप खाओगे नहीं तब तक आपको ऊर्जा नहीं मिलेगी। तो सेम ऐसा ही जीव जंतुओं के साथ भी है, उन्हें उनके भोजन से मिल रही है। तो जब भोजन में ही कमी आएगी, खाने में ही कमी आएगी, तो अच्छे से उनको ऊर्जा नहीं मिल पाएगी, तो जिससे कि हमारा पर्यावरण को नुकसान पहुंचता है। पर्यावरण परिवर्तन, प्राणियों का अनुकूलन। अ, सभी जीव उस वास स्थान पर रहना पसंद करते हैं जिसके लिए वह अनुकूलित हों। वनों के काटे जाने से अनेक जीवों के लिए वास स्थान का संकट उत्पन्न हो गया है। प्रत्येक प्राणी अपने शरीर के अनुसार अनुकूल स्थान का चुनाव करता है, जैसे सांप बिल में रहता है, पक्षी पेड़ों पर, मछली पानी में। यदि इनके निवास में परिवर्तन होता है तो इन्हें कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। वे नष्ट भी हो सकते हैं, जैसे मछली को जल से बाहर आने पर वे मर जाती है। पृथ्वी पर लगातार बढ़ते प्रदूषण के कारण कई जीव वातावरण के साथ अनुकूलन नहीं कर पा रहे हैं और विलुप्त होते जा रहे हैं, जैसे गिद्ध, सारस, बाघ और भारतीय चीता। डायनासोर तथा डोडो तो पूर्णतः विलुप्त हो चुके हैं।
सजीवों में अनुकूलन जीवित रहने के लिए सभी जीवधारियों की कुछ आवश्यकताएँ होती हैं। यह आवश्यकताएँ उचित वातावरण, आवास, भोजन, पानी, सुरक्षा और प्रजनन है। सभी जीव अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति अपने पर्यावरण से करते हैं और इन आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु जंतु और पौधे अपने पर्यावरण के अनुरूप शारीरिक संरचना, कार्य और व्यवहार में परिवर्तन कर लेते हैं। परिवेश के अनुरूप में जीवों में यह परिवर्तन अनुकूलन कहलाया जाता है। किसी विशेष वातावरण में सुगमतापूर्वक जीवन व्यतीत करने एवं वंश वृद्धि के लिए जीवों के शरीर में रचनात्मक और क्रियात्मक स्थायी परिवर्तन उत्पन्न होने की प्रक्रिया अनुकूलन कहलाई जाती है। अनुकूलन एक दीर्घकालिक प्रक्रिया है। कई वर्षों में परिवेश के अजैविक घटकों में परिवर्तन के अनुरूप अनुकूलन होता है। वे जीव जो इन परिवर्तनों के साथ सामंजस्य स्थापित नहीं कर पाते, वे नष्ट हो जाते हैं। उदाहरण के लिए डायनासोर अपने बड़े आकार और भोजन की कमी के कारण नष्ट हो गए। अनुकूलन सभी जीवों का एक महत्वपूर्ण लक्षण है। सजीवों में विभिन्न वातावरण में रहने के लिए बहुत से अनुकूलित लक्षण विशेषताएँ पाई जाती हैं। तो आइए जानें विभिन्न वातावरण दशाओं में पाए जाने वाले जंतु और पौधे जिन इनकी अनुकूलित विशेषताएँ। तो जैसे अत्यधिक गर्मी, पानी की कमी, रेत के मैदान के लिए क्या है? ऊँट, नागफनी, बबूल, घृत कुमारी। तो ऊँट पानी की कमी के कारण रेगिस्तान में रह सकता है, अत्यधिक गर्मी में रह सकता है। नागफनी, बबूल ऐसे पेड़ हैं जिन्हें पानी की ज़रूरत नहीं है, कम पानी में भी ये अपना आ, को ग्रो कर लेते हैं। ऊँट के गद्दीदार पैर उसे रेत के मैदान में चलने में सहायता करते हैं। बबूल में वसा के रूप में भोजन और पानी इकट्ठा होता है जो उनकी विषम परिस्थितियों में उनका काम आता है। नागफनी की पत्तियाँ वाष्पोत्सर्जन द्वारा पानी के ह्रास को रोकने के लिए कांटों के रूप में परिवर्तित हो जाती हैं। जड़ें पानी की तलाश में गहराई तक चली जाती हैं तथा तना चपटा और गुदेदार होता है जो भोजन बनाने में और एकत्रित करने का कार्य करता है। तो ये इनकी खासियत है। अब जलीय क्षेत्रों की बात करें तो जलीय क्षेत्र में जल की अधिकता होती है, जहाँ पर आपको मछली, मेढक, कमल, जलकुंभी, सिंघाड़ा आदि जैसे जीव और पेड़ पौधे मिलेंगे। मछली मछली का शरीर धारा रेखित होता है जो तैरने में सहायता करता है। श्वसन हेतु क्या होते हैं? गलफड़े होते हैं। मेढक के पैरों की उंगलियों के बीच झिल्ली या पात जाल पाए जाते हैं। यह जाल मेढक को जल में तैरने में इनको सहायता करते हैं, पतवार के रूप में काम करते हैं। जलीय पौधों का जो तना होता है वो लंबा होता है, हल्का होता है और मुलायम होता है। तने के अंदर वायु कोष्ठ पाए जाते हैं जो इसे तैरने में सहायता करते हैं। पत्ती जो होती हैं, चिकनी होती हैं, चपटी होती हैं और हरी होती हैं। चिकनी पत्तियाँ पौधों को पानी में सड़ने से बचाती हैं तो और चौड़ी व चपटी पत्तियों की सहायता से ये वाष्पोत्सर्जन और प्रकाश संश्लेषण अधिक करते हैं। पर्वतीय क्षेत्र की बात करें तो अत्यधिक ठंड होती है पर्वतीय क्षेत्र में, हिमपात होता रहता है और ढालदार चट्टानें होती हैं। वहाँ पर भी आपको याक, पहाड़ी भालू, बकरी जैसे जानवर मिलेंगे और चीड़ देवदार जैसे पेड़ मिलेंगे। याक की त्वचा मोटी होती है, लंबे बालों से ढकी होती है जो अत्यधिक ठंड से उसे बचाती है। पहाड़ी बकरी के मजबूत खुर उसे ढालदार चट्टानों पर दौड़ने के लिए अनुकूल बनाते हैं। पहाड़ी बक्ष वृक्ष जैसे चीड़, देवदार आदि शंकु शम शंकदाधार होते हैं। इनकी शाखाएं तिरछी एवं पत्तियां सुई के समान होती हैं। इससे वर्षा का जो जल है, बर्फ इन पर रुकता नहीं है और आसानी से फिसल कर गिर जाता है। तो ये हमारा चैप्टर था। आप अपने आसपास के क्षेत्र का भ्रमण कर जंतुओं और पौधों की सूची अनुकूलन के विशिष्ट लक्षणों के साथ तैयार कर सकते हैं। तो प्रवासी पक्षियों की यहाँ पर बात हो रही है। प्रवासी किसे कहा जाता है? जो मौसम से अनुकूलन बनाए रखने के लिए पक्षी हिमालय के बर्फीले क्षेत्र साइबेरिया, ऑस्ट्रेलिया से हज़ारों किलोमीटर की यात्रा करके हमारे देश में आते हैं। इन पक्षियों को प्रवासी पक्षी कहते हैं। अब चलते हैं पारिस्थितिकी तंत्र का संतुलन हमारा दायित्व है। पर्यावरण संतुलन में प्रत्येक सजीव घटक जैसे पेड़ पौधे, मानव, गाय, शेर तथा निर्जीव घटक जैसे जल, वायु, पोषक तत्व, सौर ऊर्जा आदि की महत्वपूर्ण भूमिका है। हम भी पारिस्थितिकी तंत्र के महत्वपूर्ण घटक हैं, परंतु हमारी क्रियाकलाप प्रकृति के संतुलन को नष्ट कर रहे हैं, जिससे हमारा और प्रकृति के शेष घटक जल, वायु, ऊर्जा, पेड़ पौधे और जीव जंतुओं का अस्तित्व खतरे में है। किसी भी सजीव या निर्जीव घटक के कम या अधिक होने से पारिस्थितिकी असंतुलन बढ़ता है, जिससे पारिस्थितिकी तंत्र प्रभावित हो रहा है और हमारा जीवन भी। तो पारिस्थितिकी तंत्र को बचाना बहुत ज़रूरी है। पर्यावरण बचेगा, प्रदूषण नहीं फैलेगा, पेड़ पौधे की कटाई नहीं होगी और जीवों का शिकार नहीं होगा, उससे हमारा पारिस्थितिकी तंत्र बचा रहेगा। तो इसी के साथ ये हमारा जो चैप्टर है वो ख़त्म होता है और जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे हमें हमें यहाँ पढ़ने को मिले। तो इसी के साथ अभी के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं। अभी के लिए इतना ही। Bye bye, take care and thanks for watching.